नमस्कार, Map In News में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay. पिछले कई दिनों से मैं Map In News programme नहीं ले पा रहा था और हम कंपाइलेशन आपको दे रहे थे क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब थी, आप जानते हैं, और तबीयत ख़राब होने की वजह से, आवाज़ चोक होने की वजह से संभव नहीं था कि मैं नई क्लास ले सकूं। लेकिन आज से नई क्लास शुरू कर रहे हैं। फ्राइडे को हमने पॉलिटी वाली भी क्लास शुरू कर दी है। जो लोग लगातार पूछ रहे हैं कि कौन-कौन सी क्लासेस चलती हैं, मैं एक बार बता देता हूं छोटे से संक्षेप में कि 8 बजे रात में और 9 बजे रात में मुझसे आपकी मुलाकात होती है। 8 बजे रात एक प्रोग्राम चलता है मंडे, वेंसडे और फ्राइडे को पॉलिटी एम लक्ष्मीकांत की सीरीज चल रही है और उसको आप देखिएगा, उससे आपको ज़रूर फायदा होगा। अगर आप कहीं कोर्स कर रहे हैं या फिर कहीं पढ़ रहे हैं तो देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप खुद से पढ़ रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और आपको रिक्वायरमेंट है तो आप उसको देखिएगा, तो आपको उससे ज़रूर फायदा होगा। दूसरा, ट्यूसडे के दिन हम करते हैं नक्शे पर भारत। ये क्या है? ये भी 8 बजे रात में है। नक्शे पर भारत मतलब इंडिया की मैपिंग कराते हैं और स्टैटिक पार्ट है, करंट वाला पार्ट नहीं, पूरे भारत की मैपिंग कराते हैं। हिमालय हमने शुरू किया था, हिमालय का निर्माण देखा, हिमालय की नदियां देखी, हिमालय के दर्रे देखे, ये सब इस तरह से बटा हुआ है। फिर ये वाला जो प्रोग्राम है Map In News, ये चलता है थर्सडे को और संडे को, यानी अगर सैटरडे छोड़ दीजिए तो रोज 8 बजे मैं आपसे किसी न किसी प्रोग्राम के जरिए जुड़ता हूँ। मंडे को फ्राइड मंडे से लेकर और फ्राइडे तक, और फिर संडे, सैटरडे नहीं, ठीक है। तो यही शेड्यूल है मेरा। और रात 9 बजे आपको पता है मैं न्यूज़ एट 9 प्रोग्राम में आपसे मिलता हूँ। न्यूज़ एट 9 प्रोग्राम क्या है? न्यूज़ एट 9 प्रोग्राम में हम दिन भर की वैसी खबरों को एनालाइज करते हैं जो कि UPSC के लिहाज से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो यही मेरा शेड्यूल है इस समय। दो आप जो दो स्लॉट्स हैं 8 और 9 बजे, उसमें आपसे ज़रूर मुलाकात होती है। पीडीएफ आपको हमेशा amrit upadhyay zero zero seven A M R I T U P A D H Y A Y zero zero seven Telegram channel पर मिलता है और इसी नाम से मैं इंस्टा पर हूँ। आइए देखते हैं पिछली बार हमने क्या कुछ शुरू किया था, कहाँ छोड़ा था, शुरू नहीं किया था। हमने बात की थी एनएचएआई ने वाराणसी रांची कोलकाता एक्सप्रेसवे के निर्माण के संबंध में बोली की घोषणा की। तो पहली बात की वाराणसी रांची कोलकाता के बीच एक्सप्रेसवे की बात हो रही है और ये सबसे लंबा एक्सप्रेसवे हो जाएगा क्योंकि इसकी लंबाई करीब 610 दस किलोमीटर बताई जा रही है। 6 लेन नेटवर्क होगा ये, और इसका जो निर्माण हो रहा है ये भारत माला प्रोजेक्ट फ़ेज़ टू के तहत हो रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ध्यान रखना है ये एनएचएआई इसका निर्माण करवा रहा है, बोली की घोषणा कर रहा है तो एनएचएआई भी को जानना है आपको। ये सारी बातें हो गई, हमने सवाल जो पूछा था वो सवाल इस स्लाइड में रह गया है, नहीं है। तो सवाल मैंने जो पूछा था मैंने निकाल लिया है अपने लास्ट एपिसोड से। मैंने आपसे पूछा था निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय राजमार्ग का विस्तार अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में है? राष्ट्रीय राजमार्ग तीन, चार, पांच या फिर छह। ठीक है, तो क्या सवाल हुआ, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय राजमार्ग का विस्तार अंडमान निकोबार में है? तीन, चार, पांच या फिर छह। आइए देखते हैं। तीन की बात करें अगर, हमने एक एपिसोड में देखा था कि जितने ऑड नंबर्स हैं एन एच तीन, पांच, ये सब उत्तर से दक्षिण की तरफ दिखते हैं और इवन नंबर जो हैं वो पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व हैं। ठीक है, पूर्व से पश्चिम है इनफैक्ट। तो अभी हम देखेंगे कि एन एच तीन कहाँ है। तो अगर एन एच तीन की बात करें, एन एच तीन ये रहा। पंजाब में अटारी एक जगह है, पंजाब के अटारी से लेकर लेह तक एन एच तीन है, कनेक्ट करता है। ठीक है, पंजाब के अटारी से लेकर लेह तक कनेक्ट करता है। तो क्या क्या कवर करेगा ये? पंजाब, हिमाचल, लद्दाख या फिर लेह। एन एच तीन का विस्तार यहां पर है। और रूट क्या बनेगा? अटारी, अमृतसर, जालंधर, ठीक है, मंडी, मनाली, फिर लेह, ये इसका रूट बनेगा। दूसरा है एन एच फोर। एन एच फोर का संबंध है अंडमान निकोबार से। एन एच फोर जो है मध्य अंडमान में एक जगह है मायाबंदर, ठीक है, मिडिल अंडमान में के नॉर्थ में यानी मध्य अंडमान के उत्तरी हिस्से में एक जगह है मायाबंदर, और वहां से लेकर जो दक्षिणी अंडमान में स्थित इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, इसको जोड़ता है कौन? एन एच फोर। ठीक है, जो हमारा सवाल है कि किस एन एच का संबंध है अंडमान निकोबार से, तो एन एच फोर का संबंध है अंडमान निकोबार से, यही इसका सही उत्तर है। फिर कह रहा है N H five, N H five जब देखेंगे तो पंजाब में एक जगह है फिरोजपुर, और ये देखिए एन एच फाइव ये यहाँ हिमाचल में एक जगह है चीनी, इसको कनेक्ट करता है एन एच फाइव, ठीक है। बट इसका रूट क्या होगा? तीन का रूट था जो, वो अटारी से शुरू होता था, तो अटारी, अमृतसर, जालंधर, मंडी, कुल्लू, मनाली होते हुए निकल जाता था। इसका रूट क्या होगा? फिरोजपुर से फिर लुधियाना, चंडीगढ़, ठीक है, शिमला इसके रास्ते में पड़ेगा, नरकंडा इसके रास्ते में पड़ेगा, तो ये इस तरह से इसका रूट बन जाएगा और चीनी तक जाएगा, ठीक। ये एन एच फाइव हो गया। इसी एन एच फाइव को बढ़ाया जा रहा है भारत चीन के बॉर्डर तक, ठीक। तीन चार पांच हो गया, और एक और था जो N H six. N H six हमारा है असम में, मेघालय में और मिजोरम में इसका विस्तार है। ये है एन एच सिक्स। तो जोरबाट एक जगह है और एक जगह है जोखावथार, ठीक है, मिजोरम में, और ये है असम में। तो ये एन एच सिक्स असम, मेघालय और मिजोरम में फैला हुआ है, कनेक्ट करता है, ठीक। तो जो प्रश्न हमने देखा उसका सही उत्तर क्या होगा? एन एच फोर का संबंध अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से है, ठीक है। अब क्वेश्चन की स्लाइड नहीं है तो ऐसे ही आप देख लीजिएगा। चलिए खबर लेते हैं। अठारह दिसंबर को आपको पता है सबके स्टेटस में लगने वाली खबर। अठारह दिसंबर को क्या हुआ? खाड़ी देश कतर में फुटबॉल विश्व कप का समापन हो गया। खिताबी मुकाबला था पिछली बार के चैंपियन टीम फ्रांस और दक्षिण अमेरिकी टीम अर्जेंटीना के बीच खेला गया। अर्जेंटीना ने 36 साल बाद यह विश्व कप जीता है और आप सबके स्टेटस में, बहुत सारे लोगों के स्टेटस में मेसी का स्टेटस लगा हुआ था। फुटबॉल के प्रति इतना प्रेम मैंने कभी महसूस नहीं किया है भारत में जितना इस बार दिखा है कि लोग एकदम दीवानगी के हद तक फुटबॉल को पसंद कर रहे थे। चलिए देख लेते हैं हम अर्जेंटीना को। हमारा काम है उन देशों को देख लेना, ठीक है। अर्जेंटीना के अगर बॉर्डर की बात करेंगे तो आपको पता है कि अर्जेंटीना के साथ एक बॉर्डर सबसे लंबा जो साझा होता है चिली का है।
ठीक है, चिली के बाद बोलीविया, फिर पराग्वे, ब्राजील और उरुग्वे। क्या क्या बॉर्डर हो गया? चिली, ठीक है, बोलीविया, पराग्वे, ब्राजील, उरुग्वे, ये इसके बॉर्डर वाले पार्ट हो गए। प्रमुख नदियों की अगर बात करेंगे तो एक नदी है पराना नदी, ठीक, एक नदी है उरुग्वे नदी, एक नदी है कोलोराडो नदी। ध्यान रखिएगा कि यहां एक और नदी है जिसका नाम है पराग्वे नदी। क्यों ध्यान रखना है? क्योंकि यहां उरुग्वे नदी है और यहां उरुग्वे देश है, यहां पराग्वे देश है और यहां पर एक नदी आकर मिलती है पराना से जिसका नाम है पराग्वे नदी। ठीक है, तो पराग्वे नदी आकर पराना से मिलती है, पराना आगे जाकर उरुग्वे के साथ मिलती है, और जब पराना और उरुग्वे मिल जाते हैं तो फिर इसको कहते हैं रियो डेला प्लाटा। क्या कहते हैं इसको? नदियों की अगर केवल बात करें तो महत्वपूर्ण नदियों में कोलोराडो नदी है, ठीक है, पराना नदी है, उरुग्वे नदी है। पराना और उरुग्वे नदी मिलते हैं जहां, उसके बाद इस नदी को कहते हैं रियो डेला प्लाटा। ठीक है, तो रियो डेला प्लाटा जो है किसके किससे मिलने से बनता है? पराना और उरुग्वे के। उरुग्वे से इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है कि उरुग्वे के साथ साथ एक पराग्वे नदी भी है जो पराना में आकर मर्ज करती है इस तरफ, ठीक है, जो कि पराग्वे नदी है, पराग्वे भी देश है। लेकिन हमें ध्यान रखना है कि ब्राजील के साथ लगा हुआ है जहां नीचे साइड, दक्षिण के साइड में उरुग्वे, और उरुग्वे नदी जो इस बॉर्डर से होते हुए आकर मिलती है किसके साथ? पराना के साथ। और जब पराना और उरुग्वे मिल जाते हैं तो इस कॉन्फ्लुएंस के बाद इसको बोलते हैं रियो डेला प्लाटा। ठीक है, और एक महत्वपूर्ण और नदी है कोलोराडो। दूसरी बात, अगर ये पूरा विस्तार देखेंगे हम तो इसको कहते हैं पैटागोनिया। तो पैटागोनिया का विस्तार है अर्जेंटीना और चिली में। उत्तर से दक्षिण की तरफ इस तरह से अगर देखें तो पैटागोनिया का विस्तार है। इस पैटागोनिया में पठार भी है, इसमें मरुस्थल भी है, शीतोष्ण मरुस्थल, ठीक है, पैटागोनिया क्षेत्र में। और पैटागोनिया क्षेत्र में इसके साथ साथ झाड़ियों वाले जो वन हैं वो भी मिलेंगे। ठीक है, तो पठार, शीतोष्ण मरुस्थल ये सब पैटागोनिया में आपको मिलेगा। ठीक है, फिर और एक महत्वपूर्ण बात है कि बोलीविया, अर्जेंटीना और चिली, इसके बीच में एक ट्रायंगल बनता है जहां लिथियम का भंडार है और इसलिए हम इसको कहते हैं lithium triangle. Lithium triangle, lithium का बहुत बड़ा सोर्स है, सबसे बड़ा सोर्स है लिथियम ट्रायंगल, जो कहां मिलता है? बोलीविया, चिली और अर्जेंटीना के बीच ट्रायंगल बनता है और इसलिए हम इसको कहते हैं लिथियम ट्रायंगल। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि अर्जेंटीना के उत्तर से मकर रेखा गुजरती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विषुवत रेखा अमेजन के मुहाने के लगभग मध्य से गुजरती है। रियो दे ला प्लाटा अर्जेंटीना के बिल्कुल दक्षिण में है। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या फिर है? ठीक है, विषुवत रेखा अमेज़न के मुहाने के लगभग मध्य से गुजरती है, ये इक्वेटर है और यहां अमेज़न का माउथ है, ये अमेज़न नदी है, इसका बहुत बड़ा बेसिन है, लेकिन ये मुहाना है और इक्वेटर जो है लगभग इसके मध्य से होकर गुजरती है, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। फिर क्या कह रहा है, रियो दे ला प्लाटा अर्जेंटीना के बिल्कुल दक्षिण में है और हमने क्या देखा, रियो दे ला प्लाटा जो है अर्जेंटीना के दक्षिण में ना होकर उत्तर पूर्व वाले हिस्से में है। कहां? उरुग्वे और अर्जेंटीना की सीमा पर उत्तर पूर्व दिशा में रियो डे ला प्लाटा है। ठीक है, तो इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है, बिल्कुल दक्षिण में नहीं है और ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, इसलिए केवल एक इसका सही उत्तर होगा। देखिए वो वाला जो प्लेट नहीं मिल रहा था वो प्लेट यहाँ आ गया है गलती से और इसका सही उत्तर ऑप्शन बी है।
पिछले दिनों डीआर कांगो में भयंकर बारिश के चलते बाढ़ ने कहर बरपाया। भारी बारिश के चलते आई बाढ़ और भूस्खलन से राजधानी में अब तक करीब 170 लोगों की मौत हो गई है। ठीक है, डीआर कांगो के बारे में हालाँकि हमने बहुत बार बातचीत की है, लेकिन फिर से करना जरूरी है। डीआर कांगो के अगर बॉर्डर की बात करें तो साउथ सूडान से शुरू करते हैं, दक्षिण सूडान। तो पहली चीज क्या याद रखनी है कि सूडान इसके साथ बाउंड्री साझा नहीं करता, साउथ सूडान करता है। South Sudan, Central African Republic car, ठीक है, इसके बाद रिपब्लिक कांगो, फिर Angola, Zambia, Tanzania, Burundi, Rwanda और कौन सी कॉफी थी? B R U Bru, Burundi, Rwanda और युगांडा, इतने बाउंड्री साझा होते हैं। ये वाला बाउंड्री आपको कभी नहीं भूलना है क्योंकि ज्यादातर लेक डीआरसी और इन देशों के साथ लगे हुए हैं और इसका क्रम क्या है ये भी याद रखना है, बुरुंडी, रवांडा और युगांडा। ब्रू कॉफी है तो इस तरह से याद रख लीजिए। फिर तंजानिया है और फिर यहाँ जाम्बिया है। जाम्बिया बेसिकली यहाँ से। इन देशों को याद रखना इसलिए जरूरी है कि यहाँ तक जाम्बिया है कि जो लेक हैं ये बाउंड्री इन्हीं डीआरसी के साथ साझा करते हैं ये सारे देश। ठीक है, तो एक बार फिर से दोहरा लीजिए, साउथ सूडान हो गया, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक हो गया, फिर Congo, Angola, Zambia, Tanzania, Burundi, Rwanda और युगांडा, ये इसकी बाउंड्रीज हैं। ठीक है, अब लेक अगर देखेंगे आप तो यहाँ पाँच महत्वपूर्ण लेक डीआरसी के बॉर्डर से लगे हुए हैं। लेक एल्बर्ट, ये वाला, ठीक है, लेक एडवर्ड, तो एल्बर्ट और एडवर्ड ये दोनों युगांडा के साथ डीआरसी के बॉर्डर पर हैं, युगांडा और डीआरसी के बॉर्डर पर है। ठीक है, एल्बर्ट और एडवर्ड, एल्बर्ट एडवर्ड, ठीक है। फिर रवांडा और बुरुंडी के साथ एक एक लेक लगे हुए हैं, तो बीच वाला जो हिस्सा है, बीच वाला जो देश है ब्रू का, उसके साथ है कीवू, ठीक है, कीवू लेक कीवू रवांडा और डीआरसी के बीच में बॉर्डर पर है। और एक महत्वपूर्ण लेक है लेक तंगानिका। तंजानिका जो लेक है वो बुरुंडी, डीआरसी, तंजानिया और जाम्बिया, इन चारों से लगा हुआ है। किससे किससे लगा हुआ है? बुरुंडी और डीआरसी के बीच तो आपको साफ-साफ दिख रहा है। फिर जैसे बुरुंडी और डीआरसी के बीच है, वैसे ही तंजानिया और डीआरसी के बीच में भी बहुत स्पष्ट तरीके से है। जैसे हमने यहां देखा युगांडा और डीआरसी के बीच में एल्बर्ट है, युगांडा और डीआरसी के बीच में ही एडवर्ड है, फिर रवांडा और डीआरसी के बीच में कीवू है, बुरुंडी और डीआरसी के बीच में कौन सा है? तंजानिका। और यही तंजानिका तंजानिया और डीआरसी के बीच में भी है और जाम्बिया तक जा-, चला जाता है। ठीक है, तो इन चारों देशों का नाम इसमें आता है। ये बात स्पष्ट हो गई। सबसे महत्वपूर्ण नदी है कॉन्गो रिवर बेसिन, जिसके बारे में हमने पहले भी कई बार बातचीत की थी। और कॉन्गो रिवर बेसिन जो है वो अमेज़न के बाद, अमेज़न के बाद दूसरा सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन इसी बेसिन में मिलता है, इसलिए इसको अफ्रीका का लंग्स कहते हैं, अफ्रीका का लंग्स या फिर फेफड़ा कहते हैं। ठीक है, अब इस नदी बेसिन की एक खासियत तो यह है कि ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। इसका शेप देखिएगा तो इस तरह से शेप है इसका, इधर से आती है ऐसे और फिर ऐसे, तो ये भूमध्य रेखा को इस तरह से दो बार काटती है। ठीक, देखिए ये है रिवर कॉन्गो। डीआरसी का जो पूर्वी हिस्सा है वहां कुछ झीलों और पठार से निकलने वाली नदियों के मिलने से ये कॉन्गो नदी बनती है। और फिर कॉन्गो नदी जैसे देख रहे हैं ये नदियां आकर मिल रही हैं इसमें, तो छोटी-छोटी नदियों के कॉन्फ्लुएंस से ये नदी बनती है और फिर नदी बनने के बाद इस तरह से फ्लो करती है और ये फाइनली जाती है अंगोला के पास से, ये डीआरसी का ही पार्ट है। अच्छा, डीआरसी में एक बात ध्यान रखिएगा, इसका बहुत छोटा सा हिस्सा ये जो दिख रहा है आपको, ये बहुत छोटा सा हिस्सा अटलांटिक ओशन से लगता है। मतलब अगर कोई पूछे आपसे कि क्या DRC, Democratic Republic of the Congo, ये लैंडलॉक्ड कंट्री है या नहीं है, तो ऐसे अगर देखेंगे मैप तो आपको ध्यान नहीं रहेगा, लेकिन ध्यान रखिए कि बहुत छोटा सा हिस्सा इसका अटलांटिक महासागर से लगा हुआ है, इसलिए लैंडलॉक्ड कंट्री नहीं हो सकता। ठीक है, और अंगोला और डीआरसी के बॉर्डर के पास ही ये कॉन्गो जाकर गिरती है अटलांटिक में। डीआरसी से ही गिरती है, लेकिन अंगोला और डीआरसी के बॉर्डर के पास जाकर गिरती है। ठीक है, इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं इसके बेसिन में? ठीक है, और कॉन्गो के बारे में एक और बात है कि ये नील के बाद, नील नदी के बाद अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। ठीक है, तो दो बातें हो गई ना कि नील नदी के बाद दूसरी सबसे बड़ी नदी है अफ्रीका की, और अमेज़न के बाद ये जो इसके वर्षावन हैं, उष्णकटिबंधीय वर्षावन हैं, वो सबसे बड़े हैं। ठीक है, यहां अगर माउंटेन्स देखें तो पूर्व में रेवेंजोरी माउंटेन्स हैं। इसी रेवेंजोरी माउंटेन्स का ही पार्ट है माउंट स्टेनले पीक है। ठीक है, चार हजार नौ सौ उन्यासी मीटर लिखा हुआ है। इसी तरीके से यहां पर मितुम्बा माउंटेन्स हैं। तो क्या क्या हो गया, रेवेंजोरी और मितुम्बा। रेवेंजोरी, मितुम्बा, स्टेनले और यहाँ एक वोल्केनो है करिसिम्बी। तो ये चार चीजें आपको याद रखनी है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। चर्चा में रहे स्थान Kinshasa, DR Congo, Bangui Central African Republic, Bannu Pakistan, Timbuktu Mali. उपर्युक्त में से कितने युग्म सही सुमेलित हैं? और ये खबर भी, ये वाला सवाल भी इस आधार पर बनाया गया है कि चर्चा में रहे जो स्थान हैं उनसे सवाल बनता है UPSC में, इसलिए इसको बनाया गया। जैसे किंशासा जो है वो डीआर कांगो की राजधानी है और किंशासा ये रहा कांगो के ही तट पर है, कांगो नदी के। ठीक है, तो ये तो बिल्कुल ठीक है। फिर बंगुई सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक की राजधानी है, ठीक है। देखिए खबर भी लिया गया है, सत्रह दिसंबर की खबर है। डीआरसी में डेटॉल के बारे में बताया गया है, जो बाढ़ आई हुई थी उसकी वजह से ये चर्चा में है, ठीक। कैपिटल इसका किंशासा है। इसके बाद 16 दिसंबर को एक खबर आई थी कि रशिया के जो कल्चर सेंटर है उसका हेड जो है उनको सीएआर में, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक में बम के द्वारा, पार्शल बम के द्वारा घायल कर दिया गया, ठीक है। और कैपिटल क्या है? बेंगुई, ठीक है। फिर पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस में बन्नू जगह है, बन्नू डिस्ट्रिक्ट है, जिला है। यहां बताया गया कि कम से कम दो पुलिस वाले मारे गए और कई लोग इंजर्ड हो गए। किसकी वजह से? तालिबानी जो मिलिटेंट्स हैं इन्होंने यहां पर सीज कर लिया इस इलाके को, ठीक है। तो तालिबानियों की वजह से वहां जो तालिबानियों ने जो सीज किया उसकी वजह से चर्चा में है। और कौन सा है? बन्नू डिस्ट्रिक्ट है, खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस में। और एक खबर आई थी टिम्बकटू से कि यूएन पीस कीपर्स पर वहां अटैक हुआ, अंधाधुंध फायरिंग की गई, ठीक है, जिसमें दो यूएन पीस कीपर्स की मौत हो गई। इसलिए ये खबर बनाई गई थी और ये सारे ही युग्म सही हैं। किंशासा डीआर कांगो की राजधानी है, बंगुई सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक की राजधानी है, बन्नू पाकिस्तान में एक डिस्ट्रिक्ट है खैबर पख्तूनख्वा, जहां पर तालिबानियों ने कब्जा करके सीज किया उसको और उसकी वजह से ये चर्चा में रहा। टिम्बकटू माली के एकदम बीचों बीच देखिएगा, टिम्बकटू आपको नजर आएगा, जहां पर यूएन पीस कीपर्स की मौत हुई है। तो इसलिए इस चारों युग्म सही सुमेलित है। पिछले दिनों थाईलैंड की खाड़ी में उच्च तीव्रता का तूफान आया था। इस तूफान के चलते थाईलैंड नौसेना को भारी नुकसान हुआ। थाईलैंड नौसेना का एक युद्धक जहाज डूब गया है, जिसमें इकतीस जहाज चालकों के लापता होने की खबर आई है, ठीक है। थाईलैंड की अगर राजधानी के बॉर्डर की बात करें तो कंबोडिया, लाओस, ठीक है, म्यांमार और यहां आपको दिख नहीं रहा होगा, अब दिख रहा होगा, यहां मलेशिया, याद रखिए यहां मलेशिया है।
ये हो गया म्यांमार, लाओस और कंबोडिया, ये इसके बॉर्डर हैं। ठीक, इससे संबंधित एक इंपॉर्टेंट अगर सवाल देखें तो यदि प्रस्तावित क्रा नहर का कार्य पूर्ण कर उसे संचालित किया जाता है हिंद महासागर, तो क्या होगा? हिंद महासागर और जावा सागर के बीच नौवहन संचालन समय कम होगा। अदन की खाड़ी और फारस की खाड़ी के बीच समुद्री व्यापार के लिए होर्मुज संधि से नहीं गुजरना होगा। यहां पर एक जो इंपॉर्टेंट चीज है सीधे देख लेते हैं, इसका आंसर आपको ऐसे भी पता होगा। देखिए गल्फ ऑफ थाईलैंड है, ये थाईलैंड की खाड़ी। यहां जो कनाल दिख रहा है, जो कि प्रस्तावित कनाल है, उस कनाल को, उस नहर को कहते हैं क्रा कनाल। ठीक है, इसी क्रा कनाल को थाई कनाल भी कहते हैं। अब होता यह है कि जब व्यापार करने के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल किसका होता है, स्ट्रेट ऑफ मलक्का का होता है, जो कि ये सुमात्रा है और ये मलेशिया है। ठीक है, तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का जो है ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है व्यापार के लिए, लेकिन ये रूट काफी लंबा पड़ता है और इस पर निर्भरता बहुत ज्यादा है। ठीक है, तो एक ऑल्टरनेट रूट तलाशा जा रहा है थाईलैंड के द्वारा और ये रूट है क्रा कनाल। अगर क्रा कनाल बन जाता है तो इस मलक्का स्ट्रेट पर व्यापार के लिए या फिर अन्य चीजों के लिए रणनीतिक रूप से भी निर्भरता कम हो जाएगी और ये बहुत ही यूजफुल एक रास्ता बन जाएगा। ठीक है, तो अंडमान सी इधर देख रहे हैं आप और इधर गल्फ ऑफ थाईलैंड यानी थाईलैंड की खाड़ी। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा कि अंडमान सागर और थाईलैंड की खाड़ी के बीच व्यापार के लिए मलक्का जलसंधि पर निर्भर नहीं रहना होगा। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, अब मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में भूस्खलन के चलते लगभग 25 लोगों की जान चली गई, जबकि 10 से ज्यादा लोगों के लापता होने की खबर है। तो इस पर आपको मैं सवाल दे रहा हूं और आप इसको बताइएगा। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, Ho Chi Minh City, Bandung, Bangkok, Singapore, Kuala Lumpur. दक्षिण पूर्व एशिया की यात्रा करते समय उपर्युक्त शहरों का दक्षिण से उत्तर सही क्रम क्या होगा? ध्यान रखिए, दक्षिण से उत्तर, न कि उत्तर से दक्षिण। एक तीन दो चार पांच, दो चार पांच एक तीन, ठीक है, दो चार पांच तीन एक या फिर तीन एक पांच चार दो। आपको इसका सही उत्तर देना है और देखिएगा मैप पर कि क्या क्रम है, एक बार अपने से देखिएगा तो फिर बहुत सारी चीज़ों का फायदा होता है, याद रह जाती हैं चीज़ें। अगले एपिसोड में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, नमस्कार।